एक्चुअली हमारी जो पिछली वीडियोस थी वो कंटेनिंग थी जिम ट्रेनिंग पे। नए बच्चे हैं जिन्होंने अभी अभी जिम ज्वाइन की होती है, उनके लिए ख़ुसूसी जिम की ट्रेनिंग्स की वीडियोस बनाई थी और माशाल्लाह से बच्चों ने, काफ़ी बच्चों ने वो वीडियोस देखी और अप्रिशिएट किया। असल में वो वीडियोस मैंने बनाई थी अपने भाइयों के लिए, अपने बच्चों के लिए जो मेरे आसपास रहते थे, मेरे मिलने वाले, मेरे जानने वाले। तो उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि आप जिम की जो थोड़ी बहुत ट्रेनिंग है वो हमें दें। तो मैंने ये डिसाइड किया कि मैं अलग अलग से एक एक गेम की एक एक एक्सरसाइज की वीडियो बनाऊंगा और वो अपलोड करूंगा ताकि वो आपके लिए भी फ़ायदेमंद हो और जो आइंदा आने वाले बच्चे हैं जो जिम जाना चाहते हैं और उनको समझ नहीं है एक्सरसाइजेज़ की और बाकायदा से वो अपना एक ट्रेनर भी नहीं रख सकते, तो उनके लिए ये वीडियोस काफ़ी फ़ायदेमंद होंगी। इसके अलावा हमने सबने मिलकर ये सोचा कि हम इस चैनल पे कुछ और ट्रेनिंग्स भी करवाएंगे, कुछ कोर्सेज़ की ट्रेनिंग भी करवाएंगे। जैसे कि मैंने पहले ये सिलेक्ट किया है पहले नंबर पे, वो है spoken english course, जो कि हमारे तकरीबन हर पाकिस्तानी का यही मसला है कि वो स्कूल लेवल भी क्रॉस कर जाता है, इवन के कॉलेज और यूनिवर्सिटी भी क्रॉस कर जाता है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि उसे जब कोई गोरा बोल रहा होता है उसको english की समझ नहीं आ रही होती, या किसी गोरे के साथ वो बात करने से डरता है। ऐसा क्यों है? english में हम बात क्यों नहीं कर सकते? ख़ास करके हम पाकिस्तानी जो बहन भाई हैं जो मुझे देख रहे हैं, मेरे जैसे बहुत से ऐसे होंगे कि जो पढ़ लिख गए हैं लेकिन english में बात करना नहीं आती, english बोलना नहीं आता, english की समझ नहीं आती। क्या वजह है, क्या रीज़न है? तो ये वीडियो ख़ास तौर पे उन बच्चों के लिए है जो english बोलना चाहते हैं, उनके लिए नहीं जो नहीं बोलना चाहते। जो बोलना चाहते हैं, चाहे उन्होंने मिडिल किया है, मैट्रिक किया है, एफए किया है, इवन के बीए किया है, अगर वो कोर्स, इस कोर्स को अच्छी तरह समझते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप इस काबिल तो हो जाएंगे कि आप किसी गोरे के साथ कम्युनिकेट कर सकें, बात कर सकें। इसके बाद आपको मेरी शक्ल तो नज़र नहीं आएगी, मैं आपको पूरा कोर्स जो होगा वो एक लैपटॉप पे समझाऊंगा। मुख्तलिफ़ किस्म के अल्फाज होंगे, वर्ड्स होंगे, उनको बोलने की प्रैक्टिस करवाऊंगा और बहुत से जो english spoken के वर्डिंग है उनको आपके साथ डिस्कस करूंगा, कैसे बात करनी है आपने, एक एक चीज़ को हम सीखेंगे। देखें ग्रामर जो है ना, वो बेसिक ग्रामर वो आपको आनी चाहिए, बेसिक, ज़्यादा डीप नहीं। बेसिक से मुराद ये है कि आपको इतना पता हो कि आप माजी की बात कर रहे हैं, आप प्रेजेंट की बात कर रहे हैं, आप फ्यूचर की बात कर रहे हैं।
तो बेसिक जो स्पीकिंग english का मतलब यही है कि आपने अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाना है, चाहे इशारों से पहुंचा दें, चाहे बोल के। अगर आपने बोलना छोड़ दिया, आप रुक गए, अटक गए, तो इसका मतलब ये है कि आपने बोलने में प्रैक्टिस नहीं की। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितना आप ज़्यादा बोलेंगे english में, चाहे आप जुमले को अधूरा छोड़ दें, लेकिन अगले तक आप अपनी बात को ज़रूर पहुंचाएं। इंशाल्लाह हम इन्हीं बातों को डिस्कस करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और इंशाल्लाह इस काबिल ज़रूर हो जाएंगे कि english को बोलना सीख जाएंगे, समझना सीख जाएंगे। चलें शुरू करते हैं। जी व्यूअर्स, तो हम आ गए हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। हमारे कोर्स का नाम है spoken english, यानी कि english में बोलचाल। english में बोलचाल, किसी से बात करना, ये बिल्कुल ही मुख्तलिफ है एक ग्रामर से। जैसे हम urdu में बात करते हैं तो हमें किसी ग्रामर का नहीं पता, हमने किसी को अपनी बात समझानी होती है, हम ग्रामर के मुताबिक किसी से बात नहीं करते urdu के अंदर। इसी तरह जब हम ग्रामर के चक्कर में पड़ जाएंगे तो हम urdu में भी अटक अटक के बात करेंगे। इसी तरह english में अगर आप बात करना चाहते हैं तो आप बोलते जाएं बिला झिझक, बेधड़क, लगातार। कि एक बंदा था, उसने तीन अल्फाज सीखे थे english के, येस, नो एंड वेल। ये तीन अल्फाज सीख कर वो एक अंग्रेज़ के घर चला गया नौकरी के लिए। तो उसने english के अंदर उससे बात की, तो उससे पूछा, man will you work hard, क्या आप मेहनत करेंगे? तो उसने बोला यस। उसने कहा तुम काम में कोताही बरतोगे? उसने कहा नो। उसने कहा कि मैं आपको पैंतीस सौ रुपये मंथली दूंगा, तो आप इससे एग्री करते हैं? उसने कह दिया वेल, ठीक है। तो ये तीन अल्फाज सीख कर अगर एक बंदा अंग्रेज़ के यहाँ जॉब कर सकता है, तो हम क्या इस काबिल में नहीं हैं कि हम इन अल्फाजों को सीख कर किसी गोरे के साथ, किसी अंग्रेज़ के साथ कम्युनिकेट कर सकें, बात कर सकें? हमने ख़ुद को इस काबिल बनाना है, इंशाल्लाह हम बनाएंगे। तो ये हमारा पहला चैप्टर है कोर्स spoken english का, चैप्टर नंबर वन है। कुछ हदायत, कुछ इंस्ट्रक्शंस देना चाहता हूँ अंग्रेज़ी बोलने में। मिसाल के तौर पर अगर आप कोई फ़िक्रा बोलना चाहते हैं तो आप रुक रुक करना बोलिए, बल्कि रवानी से बोलें, चाहे फ़िक्रा अधूरा ही रह जाए, ग्रामर के चक्कर में नहीं पड़ना, नंबर वन। नंबर टू, अगर आप किसी मकसद के लिए घर से निकले हैं, मिसाल के तौर पर आप जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, किसी कॉलीग को मिलने जा रहे हैं, वहाँ बोले जाने और सुने जाने वाले जुमले, उनसे मुतल्लिक आपने तैयारी करके जानी है english के अंदर। यानी कि आप अगर एक जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, उसके मुतल्लिक आप जो भी जुमले हैं ना आपके जहन में हैं या कहीं लिखे हुए हैं, इस कोर्स के अंदर भी मैं आपको बताऊंगा, तो वो जुमले आपने याद करने हैं, ज़हन नशीन करने हैं और उसके रिलेटेड ही आपसे क्वेश्चन होते हैं और आपने उसके रिलेटेड ही आपको जवाब देने हैं। जैसे मैंने आपको मिसाल दी एक बंदे की, वो तीन अल्फाज सीख कर गया एक नौकरी हासिल करने के लिए और उसने कुछ भी नहीं बोला, सिर्फ वो तीन अल्फाज जो बोले उसकी बात सुनी और उसको जवाब दे दिया। दूसरा स्टेप आपको क्लियर कर दिया मैंने। तीसरा स्टेप ये है कि रोज़ाना जो बोले जाने वाले जुमले हैं, जो डेली लाइफ के अंदर बोले जाते हैं, आपने वो पक्के पक्के याद कर लेने हैं। उसके बाद चौथा, चौथे नंबर पे ये है कि ये जो कोर्स आपको मैं बताने जा रहा हूँ, इसमें मौजूद जितने भी लेक्चर्स होंगे, जितने भी वर्ड्स होंगे, जितने भी इसके अंदर मुकालमे होंगे, डायलॉग्स होंगे, वो आपने याद करने हैं। english बोलचाल में पहला कदम, हमारा पहला स्टेप। तो आपने कई अल्फाज ऐसे सुने होंगे जो कि जिसका मतलब सेम है, एक ही मतलब है, लेकिन english के अंदर उनके एक से ज़्यादा वर्ड्स उनके लिए बोले जाते हैं। जैसे हमारे यहाँ दही को कर्ड बोलते हैं, C U R D curd, दही को बोलते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ एग्जाम्पल जी। तो english के अंदर बोले जाने वाली जो लैंग्वेज है उसके अंदर ब्रिटिश english भी आती है, अमेरिकन english भी आती है। इनमें से कुछ अल्फाज हैं जो अमेरिकन english में डिफरेंट है, ब्रिटिश english में डिफरेंट है, लेकिन उनका मतलब सेम है। लेकिन कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनके जिनके अमेरिकन english के अंदर और ब्रिटिश english के अंदर वर्ड्स सेम हैं, लेकिन उनके मतलब डिफरेंस हैं पाकिस्तान के अंदर। यानी कि पहले हमारा एग्जाम्पल हम देख लेते हैं कि हम पाकिस्तान के अंदर एक लफ्ज़ यूज़ करते हैं कर्ड, जिसका मतलब है दही। तो इसको अगर अमेरिकन english के अंदर हम देखें या यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर देखें तो कर्ड का लफ्ज़ ही नहीं है, वहाँ पे योगर्ट बोला जाता है दही को। तो इसी तरह हमारा जो एक और चीज़ जो मैंने आपको बताई है कि वर्ड्स ब्रिटिश english और अमेरिकन english यानी कि यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर वर्ड सेम है, लेकिन उसका मतलब चेंज हो जाता है डिफरेंट प्लेसेस पे। जैसे हमारे पाकिस्तान के अंदर ब्रीफ एक लफ्ज़ यूज़ किया जाता है। अक्सर आपने पेपर्स वगैरह दिए होंगे तो वहाँ पे लिखा होता है कि सवालात के मुख्तसर जवाब दें, या english के अंदर लिखा होता है गिव the brief answers, यानी मुख्तसर। यहाँ पे वही वर्ड मुख्तसर है, लेकिन जब हम यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर देखते हैं, अमेरिकन लैंग्वेज के अंदर, ब्रिटिश लैंग्वेज के अंदर, तो वहाँ पे ब्रीफ का जो लफ्ज़ है, जो वर्ड है, वो अंडरवियर के लिए यूज़ होता है। वहाँ पे अंडरवियर यूज़ नहीं होता, हमारे पाकिस्तान के अंदर यूज़ करते हैं, लेकिन वहाँ पे अंडरवियर की जगह ब्रीफ यूज़ होता है। जी तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं, कुछ मिसालें हैं ऐसे वर्ड्स की जो हैं एक दूसरे के साथ डिफरेंस, जिनके तलफ़्फ़ुज़, प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट है, लेकिन उनके मीनिंग पाकिस्तान के अंदर सेम है। और जब भी इन दोनों वर्ड्स के अंदर कोई एक वर्ड बोला जाए तो आपके जहन में उसका मीनिंग एक ही आना चाहिए। आप इस चक्कर में ना पड़ जाएं कि पता नहीं ये कोई और चीज़ होगी, ये कोई और चीज़ होगी। दोनों वर्ड्स ही सेम चीज़ के लिए यूज़ होते हैं, सेम मीनिंग के लिए यूज़ होते हैं। तो यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स मैं आपको दे रहा हूँ, आपने ऐसे और भी अल्फाज ढूंढने हैं, अगर आपको मिल जाते हैं तो ये आपने ढूंढने हैं। यहाँ पे कुछ हैं वर्ड्स, वो मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ। थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ इसको। ये कुछ वर्ड्स हैं, मैंने जूम कर दिए हैं, हम देख लेते हैं और इसको प्रैक्टिस भी कर लेते हैं। पाकिस्तान के अंदर जैसे कि बोला जाता है रेडियो या टेलीविज़न का एक अंटीना होता है जिसे एरियल भी बोलते हैं। तो एरियल बेसिकली ये ब्रिटिश english का लफ्ज़ है एरियल, जिसको ऑलरेडी हम english में ही बोल रहे होते हैं, इसको हम एंटीना भी बोलते हैं। तो ये दोनों अल्फाज सेम एक ही चीज़ के लिए यूज़ होते हैं। इसी तरह एरोप्लेन हवाई जहाज़ के लिए यूज़ करते हैं और इसको एयरप्लेन भी बोलते हैं। एक ही चीज़ को दो वर्ड्स के अंदर डिफाइन किया जा रहा है, बोला जा रहा है, लेकिन चीज़ सेम ही है। आपने इस चक्कर में नहीं पड़ना कि ये चीज़ कोई और हो सकती है, ये चीज़ कोई और हो सकती है। ऐसे बहुत से अल्फाज हैं जो सेम एक ही चीज़ के लिए बोले जाते हैं। जैसे मौसम ख़िज़ां है, ख़िज़ां का जब मौसम आता है तो उसको दो अल्फाज में डिफ़ाइन करते हैं। एक उसको बोलते हैं ऑटम, दूसरा उसको बोलते हैं फॉल। इसी तरह लफ्ज़ है करेंसी नोट, जो हम करेंसी के लिए, पैसों के लिए यूज़ करते हैं, तो इसके लिए भी दो अल्फाज यूज़ किए जाते हैं english के अंदर। एक है बैंक नोट, दूसरा है बिल।
इसी तरह होटल वगैरह का जो बिल होता है, जब हम होटल में खाना खाते हैं तो उसका जो बिल बन के आता है, उसको दो अल्फाज के अंदर, दो वर्ड्स के अंदर डिफ़ाइन किया जाता है। एक उसको बोलते हैं बिल, दूसरा उसको बोलते हैं चेक। इसी तरह आपने सुना होगा बिस्किट। अब बिस्किट को दो अल्फाज में डिफ़ाइन किया जा सकता है। एक उसको बोलते हैं बिस्किट, दूसरा लफ्ज़ है कुकी। ये दोनों अल्फाज ही एक चीज़ के लिए यूज़ किए जा रहे हैं। इसी तरह हम और देख लेते हैं कुछ अल्फाज। जी, जैसे इंजन का ढक्कन, गाड़ी के इंजन के ऊपर जो ढक्कन होता है, जिसको हम खोलते हैं और नीचे इंजन होता है, उसको english के अंदर दो अल्फाज में डिफ़ाइन किया जाता है। ब्रिटिश english के अंदर उसको बोलते हैं बोनेट और अमेरिकन english के अंदर उसको बोलते हैं हुड। इसी तरह टिकट देने वाला क्लर्क क्लर्क होते हैं जिससे हम टिकट वगैरह रिसीव करते हैं। टिकट लेने वाली जगह पे हम जब जाते हैं तो वहाँ पे क्लर्क होता है जो हमें टिकट प्रोवाइड करता है। उसको दो अल्फाज के अंदर, दो वर्ड्स के अंदर डिफाइन करते हैं। ब्रिटिश english के अंदर उसको बोलते हैं बुकिंग क्लर्क। इसी तरह दूसरे नंबर पे टिकट एजेंट। अच्छा कार की जो डिग्गी होती है, उसको english के अंदर कैसे बोलते हैं? दो अल्फाज हैं। ब्रिटिश english में उसको बोलते हैं बूट और अमेरिकन english के अंदर उसको बोलते हैं ट्रंक। इसी तरह फ़ोन बॉक्स, दो वर्ड्स हैं लेकिन उसका मीनिंग सेम है। कॉल बॉक्स, टेलीफोन बूथ, ये एक ही चीज़ है। इसी तरह कार या गाड़ी के लिए दो अल्फाज यूज़ होते हैं। Number one car, number two automobile. इसी तरह दवा साज, यानी कि जहाँ से हम मेडिसिन लेने जाते हैं मेडिकल स्टोर पे, तो जो वहाँ पे दवाई देने वाला बंदा है उसको बोलते हैं केमिस्ट और ड्रगिस्ट। इसी तरह सिनेमा घर जो होता है जहाँ पे मूवीज़ वगैरह देखी जाती हैं, उस सिनेमा भी एक english का लफ्ज़ है और इसकी जगह पे हम मूवी हाउस भी बोला, बोल सकते हैं, मूवी हाउस। इसी तरह चिप्स के लिए चिप्स और फ्रेंच फ्राइज़, ये दो वर्ड्स बोले जाते हैं। इसी तरह कपड़ों की अलमारी के लिए कपबोर्ड, क्लोजेट, कपबोर्ड, क्लोजेट। इसी तरह पर्दे के लिए जो पर्दे हम लटकाते हैं, पर्दे दरवाजे के आगे, उसको हम दो अल्फाज में डिफ़ाइन कर सकते हैं, कर्टेन्स, कर्टेन्स और नंबर टू पे है ड्रैप्स। इसी तरह सिंगार मेज़, जो मेज़ होता है जिसके ऊपर शीशा लगा होता है, अक्सर ख़वातीन ये जानती हैं, सिंगार मेज़ को english के अंदर दो अल्फाज में हम डिफ़ाइन कर सकते हैं अलग अलग। एक उसको बोल सकते हैं हम ड्रेसिंग टेबल और दूसरा हम बोल सकते हैं ड्रेसर। इसी तरह फ्लैट या छोटा सा घर रहने के लिए जो होता है उसको हम दो अल्फाज में डिफ़ाइन कर सकते हैं। Number one flat, number two apartment. इसी तरह रोड के ऊपर से जो पुल गुजरती है, पुल के ऊपर से भी एक रोड बना होता है, उसको english के अंदर दो अल्फाज में डिफ़ाइन करते हैं। एक उसको बोलते हैं फ्लाईओवर, दूसरा उसको बोलते हैं ओवरपास। इसी तरह सड़क के किनारे पैदल चलने के लिए एक रास्ता होता है जिसको हम फुटपाथ कहते हैं। english के अंदर दो अल्फाज में इसको हम डिफ़ाइन कर सकते हैं, फुटपाथ और नंबर टू साइड वॉक। आइए हम कुछ और एग्जांपल्स देख लेते हैं इस तरह के वर्ड्स की जो एक ही मीनिंग के लिए यूज़ होते हैं, लेकिन english के अंदर हम उसे दो तरह से डिफ़ाइन करते हैं। जैसे हम दफ्तरी मालूमात लेने जाते हैं या दफ्तर की मालूमात, उसको हम english में कैसे डिफ़ाइन करेंगे? दो तरह से डिफ़ाइन कर सकते हैं। नंबर वन इंक्वायरी ऑफिस, जहाँ से इंक्वायरी की जाती है, इंफॉर्मेशन ली जाती है। और number two information bureau, information bureau. इसी तरह लेटर बॉक्स, लेटर बॉक्स जिसमें हम लेटर डालते हैं जाके, बॉक्स बना होता है, उसको लेटर बॉक्स कहते हैं। और english के अंदर इसे दो अल्फाज में डिफाइन किया जाता है। Number one letter box, number two mail box. यानी कि दो वर्ड्स को हम सेम चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं। अच्छा, इसी तरह जो लिफ्ट होती है, अक्सर मंजिल, जो मंजिलें ऊंची होती हैं कई बिल्डिंग्स की, तो वहाँ पे लिफ्ट लगाई जाती है ऊपर वाली मंजिल पे जाने के लिए, तो उसको भी दो अल्फाज में डिफ़ाइन करते हैं। नंबर वन उसको लिफ्ट बोलते हैं ब्रिटिश english में, और नंबर टू उससे बोलते हैं एलिवेटर। और इसी तरह लंबी लारी या ट्रक, असल में लारी लफ्ज़ english का है, जिसे हम समझते हैं कि शायद ये पंजाबी का लफ्ज़ है। ये लफ्ज़ जो है, ये वर्ड है लारी, ये english का वर्ड है और ये सेम एक ही चीज़ के लिए बोला जाता है, ट्रक के लिए। इसको लॉरी या ट्रक बोल सकते हैं। अच्छा, रेडियो पर ख़बरें पढ़ने वाला जो बंदा होता है, जो शख्स होता है, जो पर्सन होता है रेडियो पर ख़बरें देने वाला, उसको दो तरह से डिफ़ाइन कर सकते हैं, न्यूज़ रीडर या उसे न्यूज़ कास्टर।
सेम एक ही चीज़ के लिए हम दो वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं। अमेरिकन english थोड़ी सी डिफरेंट है, ब्रिटिश english थोड़ी सी उसके डिफरेंट है, यानी कि दोनों के तलफ़्फ़ुज़ प्रोनाउंसिएशन में फ़र्क है, लेकिन उनका मतलब सेम है। आप पाकिस्तान में रहकर इन दोनों वर्ड्स को यूज़ कर सकते हैं। आप किसी गोरे के साथ बात करते हुए इन दोनों वर्ड्स के अंदर आपने कन्फ्यूजन में नहीं पड़ जाना कि ये बंदा किस चीज़ की बात कर रहा है। अगर आपको उन चीज़ों का मतलब आता है, उन वर्ड्स का मतलब आता है, तो इन दोनों में से अगर कोई भी वर्ड वो यूज़ करता है तो आपने उसको समझ लेना है। इसी तरह ये स्टेप बाय स्टेप मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं। जैसे कि पेट्रोल के लिए, पेट्रोल के लिए दो वर्ड्स यूज़ होते हैं जी, पेट्रोल या गैसोलीन या गैस। इसी तरह पेट्रोल पंप, पेट्रोल स्टेशन उसके लिए बोला जा सकता है, फिलिंग स्टेशन भी कह सकते हैं उसको, उसको गैस स्टेशन भी कह सकते हैं, सेम चीज़ है। इसी तरह ख़त डाक में डालना, ये तो चीज़ हमें हमने पता की है ना कि जिसमें ख़त डाला जाता है उसको लेटर बॉक्स बोलते हैं। अब ये ख़त डालने वाले प्रोसीजर को क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं पोस्ट करना या मेल करना। ठीक है, वर्ब के साथ इसको यूज़ करना है आपने, करना यानी कि पोस्ट करना या मेल करना, ख़त डालना। इसके अलावा ख़ातून उनके जो बैग होते हैं उनको हम बोलते हैं पर्स या हैंड बैग। इसी तरह ट्रैफिक के लिए गोल जो चक्कर होता है उसको हम राउंड अबाउट कहते हैं या ट्रैफिक सर्कल कहते हैं। इसी तरह जो टिकट होती है, अगर कुछ भाई बहनें जो बाहर जाते हैं सफ़र के लिए तो वो टिकट ख़रीदते हैं, टिकट बाय करते हैं ट्रेन का, चाहे हवाई जहाज़ का या किसी भी चीज़ का वो टिकट लेते हैं। तो टिकट होते हैं, एक होता है रिटर्न टिकट, यानी कि आप जा भी सकते हैं और उस टिकट पे वापस भी आ सकते हैं। एक होता है यक तरफा टिकट, यानी कि आप सिर्फ जा सकते हैं, उस दोबारा आने के लिए वहाँ पे आपको टिकट दोबारा लेनी पड़ेगी। तो इस टिकट को जो एक तरफा हो, यक तरफा हो, उसको बोलते हैं सिंगल टिकट या वन वे टिकट। इसी तरह गाड़ी की आवाज़ कम करने वाला पाइप जिसे हम साइलेंसर बोलते हैं, ये साइलेंसर जो होता है ये भी english का लफ्ज़ है, आवाज़ को कम कर देने वाला। इसी तरह एक और लफ्ज़ इसके लिए यूज़ होता है, वो होता है मफलर। मफलर।
अच्छा, किराए की कार होती है, उसको हम बोलते हैं टैक्सी या हम उसको बोल सकते हैं कैब। ये दोनों अल्फाज सेम एक ही चीज़ के लिए। इसी तरह टॉफ़ी, मिठाई वगैरह जो कैंडीज़ होती हैं उनके लिए हम स्वीट बोल सकते हैं, कैंडीज़ बोल सकते हैं, एक ही चीज़ है। उसके बाद ये आ जाता है टेली, ये टीवी के लिए यूज़ होता है, टेली भी और टीवी भी यूज़ होता है, टेलीविज़न भी यूज़ होता है। ठीक हो गया। इसके बाद आ गया टीन का छोटा सा डब्बा, यानी कि टीन पैक जिसे हम कहते हैं टीन पैक। टीन के अंदर कोई भी चीज़ हो सकती है, उसके अंदर सॉफ्ट ड्रिंक हो सकती है। अगर वो टीन के अंदर है तो उसको बोलेंगे टीन या कैन. इसके आगे आ जाता है ट्राउज़र्स और पतलून्स या पैंट्स। ये एक ही चीज़ के लिए बोला जाते हैं, पैंट्स के लिए, पतलून के लिए, ट्राउज़र्स के लिए। ये सारे english के ही वर्ड्स हैं। आपने क्या करना है, इसी तरह के मज़ीद अल्फाज को ढूंढना है। ये आपका होमवर्क समझ लें। इस, इसको practice करना है आपने, इन अल्फाज को बोलना है, इनको सीखना है, समझना है। मीनिंग सबका सेम है, लेकिन वर्ड्स दो हैं, लेकिन इनका मतलब सेम है। इन्हीं चीज़ों को लेकर हमने आगे बोलचाल सीखनी है। अगर कोई बात आपसे कर रहा है इन दोनों वर्ड्स में से अगर एक भी वर्ड बोलता है, अगर आपको उसका मीनिंग पता है तो आप उसको आंसर कर सकते हैं, उसका जवाब दे सकते हैं। तो चलें इंशाल्लाह हम मिलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। ये हमारा पहला स्टेप जो english का था वो ख़त्म हो चुका है। दूसरे स्टेप में इंशाल्लाह हम सीखेंगे अल्फाज को बोलना कैसे है, अल्फाज आवाज़ कैसे निकालनी है, डिफरेंट जो लेटर्स हैं english के उनके अल्फाज कैसे हैं। उनको जैसे हमारे urdu के अंदर अलिफ बा पा है, इस तरह english के अंदर ए बी सी है। उनको बोलना कैसे है, उनकी आवाज़ कैसे निकालनी है। ये सारा सिस्टम जो बोलने का है ये आवाज़ों का सिस्टम है, ये आवाज़ों की गेम है सारी। मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें मिलकर एक वर्ड बनाती हैं और वर्ड मिलकर एक पूरा जो है वो क्या कहते हैं सेंटेंस बना देता है, और सेंटेंस मिलकर पूरा एक पैराग्राफ बना देता है। हमने यही चीज़ें, आवाज़ें हमने सीखनी हैं। अगर हमें लफ्ज़ को बोलने की आवाज़ इसका पता चल जाए कि इसको बोलना कैसे है, आवाज़ कैसे निकालनी है, तो हमारी english इम्प्रूव होती जाएगी, बोलने में आसानी होती जाएगी। चलो इंशाल्लाह मिलते हैं फिर नेक्स्ट स्टेप पे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड गुड लक।